नमस्कार, मेरा नाम दीपशिखा दत्ता है। मैंने एमएससी केमिस्ट्री के साथ डीएलएड की शैक्षिक योग्यता हासिल की है। मुझे शिक्षा में साढ़े तीन साल का अनुभव है। मैं असम के सिलचर ज़िला से हूँ। इस ज़िला की यह विशेषता है कि यह चाय बागानों के लिए जाना जाता है। यहाँ काछारी राजा का एक बड़ा, बहुत बेहद पुराना किला भी मौजूद है। यहाँ शिव शिव भगवान की एक मंदिर पाई जाती है, जो कि भुवन पहाड़ियों पर स्थित है, जो हिंदू लोगों के लिए काफ़ी प्रसिद्ध माना जाता है। मैं one two five one number Sundarban LP school की एक शिक्षिका हूँ। मेरे विद्यालय में थर्टी फोर बच्चे हैं। सभी बच्चे काफ़ी ज़रूरतमंद परिवार से हैं और जो कि बागानों में, जो कि एक बागान के एरिया में पड़ता है। जो कि मैं ये ये स्कूल मेरा सबसे पहला स्कूल है जहाँ पे मैं अपनी शिक्षा को प्रदान करती, कर सकती हूँ। तो इसलिए मेरे मेरे पास इतनी योग्यता नहीं थी कि मैं बहुत बड़ी अच्छी तरह से शिक्षा प्रदान कर सकूँ। मैंने काफ़ी काफ़ी मेथड्स का इस्तेमाल किया है, किया था बच्चों के लिए, जो कि इतना कारगर स्थापित नहीं हो पाया था। फिर मुझे मुझे अरबी श्री अरबिंदो सोसाइटी के ZIIEI कार्यक्रम में प्रशिक्षित प्रशिक्षण प्राप्त करने का मौका मिला। मुझे पता चला बिना पैसे खर्च किए भी नवाचार किए जा सकते हैं। यहाँ पर मुझे काफ़ी नए नए आइडिया आइडियाओं का आइडिया के बारे में पता चला। यहाँ जब मैंने यहाँ पे ट्रेनिंग प्राप्त की, मुझे पता चला कि इनोवेटिव पाठशाला नाम का एक ऐप है। इस, ये ऐप में हम अपने बोर्ड को सिलेक्ट कर सकते हैं, क्लास, चैप्टर के हिसाब से हम डिफरेंट मेथड्स के बारे में जान सकते हैं, जो कि हम अपने प्रशिक्षण में प्रयोग कर सकते हैं। मुझे ये जो ये ये जो ट्रेनिंग है, इससे मुझे काफ़ी चीज़ पता चली है कि मैं कैसे एकदम कम पैसे खर्च किए मैं स्टडी मटेरियल बना सकती हूँ। इस ऐप में मुझे ये पता चला कि कैसे हम playway method, seeing and believing technique, फिर थीम बेस्ड अटेंशन अटेंडेंस के माध्यम से हम पढ़ा सकते हैं। ये थीम बेस्ड अटेंडेंस जो है, इस, ये मेरे लिए काफ़ी कारगर साबित हुई है। इस मेथड में हम बच्चों को ये बोलते हैं कि जो पाठ हम पढ़ाएंगे उसमें से हाँ, कुछ वर्ड्स उनको सिलेक्ट करनी होती है, जो कि हम जब अटेंडेंस लेते हैं क्लास में प्रेजेंट ना बोलकर उन वर्डों का इस्तेमाल किया जा सके।
ये मेथड इतना कारगर साबित हुआ कि बच्चे काफ़ी जोश के साथ क्लास को क्लास अटेंड करते हैं और वो हर दिन नए नए शब्द सीख कर भी आते हैं, क्योंकि इनको काफ़ी मोटिवेशन मिलता है इस मेथड के साथ। तो यही मैं बोल सकती हूँ, मैं हमेशा काफ़ी आभारी रहूँगी श्री अरबिंदो सोसाइटी जो, जो कि एक और H D F C bank के, जिन्होंने इस प्रोग्राम को इतना प्रोग्राम के माध्यम से हम लोग को एजुकेट किया। Thank you so very much.